आज मैं इस एपिसोड में आपको बताने जा रही हूँ नवरतन पुलाव और साथ में लाल रायते की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान तरीके से और रेस्टोरेंट से बढ़िया। तो चलिए शुरू करते हैं आज की नई रेसिपी। तो इसके लिए हम यहाँ पर Normal chawal लेंगे और मैंने यहाँ पर आधा के जी चावल लिया है। इसे अच्छी तरह से वॉश कर 80% तक हम कुक कर लेंगे। जब तक चावल कुक होता है तब तक हम रायते बना लेते हैं। तो हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे फेंटी हुई दही। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे कद्दूकस किया हुआ चुकंदर और साथ में ही हम यहाँ पर ऐड करेंगे अदरक और हरी मिर्च और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर हम यहाँ पर टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसे एक बॉयल में निकाल लेंगे। तो लीजिए तैयार है लाल रायते। नवरतन पुलाव बनाते हैं तो यहाँ पर हम एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी घी। घी को मेल्ट होने देंगे। जब घी मेल्ट हो जाए तब हम इसमें बॉईल किया हुआ वेजिटेबल ऐड कर लेंगे और उसे एक दो मिनट के लिए सौते करेंगे। यहाँ पर मैंने वेजिटेबल में गोभी, बीन्स, मटर, गाजर ये सारी चीज़ें ली हूँ। अगर आप इससे ज़्यादा लेना चाहते हैं वेजिटेबल तो आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर नवरतन पुलाव बना रही हूँ तो मैं नौ किस्म का ही INGREDIENTS इसमें ऐड करूँगी। तो ये सौते हो गया है, मैं इसे ट्रांसफ़र कर दी और फिर मैं इसी पैन में और घी ऐड करूँगी और इसे भी मेल्ट होने देंगे। जब ये अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स को सौते कर लेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर काजू, पिस्ता, बादाम, किशमिश, अखरोट इसे भी मैंने सौते कर लिया और इसे निकाल लूँगी। फिर हम इसमें और भी INGREDIENTS को सौते कर लेंगे उसी घी में। फिर हम उसी पैन में और घी ऐड करेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च और साथ में जीरा, बड़ी इलायची। इसका हम खुशबू लगाने तक छौंक करेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे स्लाइस किया हुआ पतला प्याज और इसे भी एक दो मिनट के लिए सौते करेंगे या फिर जब तक ये हल्का गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे सौते करेंगे।
फिर हम इसमें ऐड कर देंगे 80% कुक किया हुआ चावल और साथ में ही हम ऐड कर देंगे यहाँ पर पूरे वेजिटेबल्स और ड्राई फ्रूट्स को। तो हम इसमें ऐड कर देते हैं सारे वेजिटेबल्स और ड्राई फ्रूट्स को और इसे हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें फ्रेगरेंस लाने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे गरम मसाला और इसे भी एक दो मिनट के लिए सौते कर लेंगे। तो लीजिए तैयार है नवरतन पुलाव। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो लीजिए सर्व करने के लिए रेडी है नवरतन पुलाव और साथ में लाल रायते की रेसिपी। तो है ना कम में ज़्यादा। तो रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक तो बनता है और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and नमस्कार।